Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। नानी को भूलने की बीमारी है। वो एक ही पैर में चप्पल पहने किराने की दुकान पर निकल जाती है। तीन से दस के बीच की गिनती भी भूल जाती है। अब नानी और क्या भूलने वाली है? इस कहानी में एक नन्ही सी लड़की ने अपनी नानी की यादों को संजोया है। सुनते हैं कहानी, नानी भूल गई। Original story Forgetful Dida by Pratham Books. कहानी लिखी है Himanjali Sankar, चित्रांकन Aditi Anand, हिंदी में अनुवाद Sandhya, कहानी का वाचन Asawari Doshi. नानी सब कुछ भूल जाती है। माँ कहती है कि उन्हें भूलने की बीमारी है। जब मैं और नानी किराने की दुकान पर जाने के लिए निकले तो मैंने अपनी लाल चप्पल पहनी। नानी ने सिर्फ एक पैर की चप्पल पहनी और घर से बाहर चल दी। मैंने उनकी दूसरे पैर की चप्पल ढूंढी और उसे पहनने में उनकी मदद की। मैं भी कितनी पागल हूँ, तुम्हारे बिना मेरा क्या होता, नानी ने कहा और मेरे माथे को चूम लिया। किराने की दुकान पर ब्रेड और मक्खन के बजाय नानी माँ के लिए मोजे खरीदने की मांग करने लगी। मुझे हंसी आ गई, दुकानदार भी हंसने लगा। किराने की दुकान पर मोजे नहीं मिलते। नानी मुस्कुरा दी और अपना सिर खुजाने लगी। ये उनका दोष नहीं, बल्कि उनकी बीमारी का दोष है। जब हम घर पहुंचे, माँ दरवाजे पर हमारा इंतजार कर रही थी। वो उदास थी। उन्होंने कहा कि हमें उन्हें बिना बताए बाहर कहीं भी नहीं जाना चाहिए। मम्मी बहुत चिंता करती है। जैसे कि कल जब नानी ने माँ से उनका नाम पूछा, माँ ने अपना सिर हिलाया और अपने पैरों की तरफ देखने लगी। मैंने कहा, वो आपकी बेटी है, आप उनका नाम कैसे भूल सकती है? नानी मुस्कुरा दी और कहा, मैं भी कितनी पागल हूँ, मैं अपनी बेटी का नाम कैसे भूल सकती हूँ। नानी उदास दिख रही थी। अगर उन्हें भूलने की बीमारी ना होती तो कभी अपनी बेटी का नाम नहीं भूलती, कभी नहीं। आज बारिश हो रही है, नानी बाहर जाना चाहती है, पर माँ उन्हें नहीं जाने देती। मैं बाहर जाना चाहती हूँ, नानी ने कहा और अपना पैर पटकने लगी। माँ हंस दी। नानी तो शरारती लड़की की तरह व्यवहार कर रही है। बाहर मूसलाधार बारिश हो रही है माँ, माँ ने कहा। वो थकी हुई और उदास थी। क्या मूसलाधार? नानी ने धीरे से पूछा। नानी भूल गई है कि बारिश में सच में मूसल नहीं बरसते।
माँ को भी नानी के लिए बुरा लगा। उन्होंने नानी से पूछा कि क्या वो कोई किताब पढ़ेगी? हाँ, नानी ने कहा और तालियाँ बजाने लगी। माँ ने नानी को एक मोटी सी किताब दी जिसमें ढेर सारे शब्द थे और चित्र बिल्कुल भी नहीं थे। ये आपको अच्छी लगेगी। नानी ने किताब खोली। ल ल ल, उन्होंने कहा। पन्ना पलटा और फिर से कहा, ल ल ल, और खत्म। नानी पढ़ना भी भूल गई। मैंने माँ की तरफ देखा, वो परेशान दिख रही थी, बिल्कुल उस दिन की तरह जिस दिन मैंने क्रेयॉन अपनी नाक में घुसा लिए थे। उन्हें पढ़ना बहुत पसंद था, माँ ने कहा। वो ठीक नहीं है, उनकी हालत दिन पर दिन और खराब होती जा रही है, वो सब कुछ भूलती जा रही है। माँ ने नानी की तरफ देखा, वो खाने की बेंच पर केले गिन रही थी। एक, तीन, दस। एक दिन वो हम सबको भूल जाएगी, माँ ने कहा। तो क्या हुआ, हम तो उन्हें कभी नहीं भूलेंगे, है ना माँ? मैंने कहा। कैसी लगी ये प्यारी सी कहानी? अगर हमारे घर के बुजुर्ग अपनी उम्र के हिसाब से उनकी याददाश्त अगर खोते जा रहे हैं, उन्हें भूलने की बीमारी है, तो हमें उनका ध्यान ज़रूर रखना चाहिए। वो बेशक हमें भूल जाए, लेकिन हमें उन्हें नहीं भूलना चाहिए। आपको ये कहानी कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा और ऐसी बहुत सारी कहानी सुनने के लिए Booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website है W W W dot books that speak dot com. मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, धन्यवाद।